और बखमूत की वज़ा है पुतिन बहुत शर्मिंदा भी वह हुए है लेकिन अब पुतिन ने बदला लेने की तारीक चुल ली है जेलेंस्की को जब से एक गेम चेंजर मिसाइल मिली है पुतिन का गुसा सातवे आस्मान पढ़ जा पहुचा है और इसलिए पुतिन अब जेलेंस्की से ज़ादा उनकी मदद करने वाले लेटों को तबाह करने का ओर्डर दे चुके हैं जेलेंस्की ने ये तस्वीर पूरी दुनिया में वारल कर दी है इस तस्वीर में बहुत बड़ी धमकी है इस फोटो में बहुत बड़े धमके की आहट है बहुत खौफनाक अंजाम का ट्रेलर है इस तस्वीर में युद्ध को पलट देने बाली पावर है जेलेंस्की ने इस बात को सुनिश्चित किया है कि ये फोटो व्लादिमेर पुतिन की टेबल तक जरूर पहुँचे ताकि पुतिन बार बार इसे देखें और समझ जाएं कि जेलेंस्की ने कौन सा बड़ा खत्रा उनके लिए पैदा कर दिया है सवाल है कि इस तस्वीर में ऐसा है क्या जो पुतिन को डरा सकता है जेलेंस्की की इस तस्वीर में बहुत बड़ा मेसेज है और ये फोटो खास पुतिन को डराने के लिए खीची गई है सवाल है कि इस तस्वीर में ऐसा है क्या जो पुतिन को डरा सकता है गौर से देखेंगे तो पता चलेगा कि ये योक्रेन का सुखोई 24 फाइटर जेट है और इसमें विंक्स के नीचे लगी हैं दो स्टॉम शैडो क्रूज मिसाइट जिनकी रेंज 200 किलो मेटर से भी जादा है इन दोनों मिसाइलों का मतलब है कि एक हवाई हमले में रूस के दो ठिकाने खत्म करने की तैयारी जैलन्सकी ने दखा दी है पुतिन के सामने अपनी 200 किलो मेटर तक जमीन को बचाने का बड़ा चैलेंज है 200 किलो मेटर का मतलब है कि जैलन्सकी अब रूस में घुस कर बंबारी कर रहे हैं और इसमें उनकी मदद नैठो कर रहा है इस टॉर्म शैटो को लेकर जैलन्सकी ने बहुत शोर मचाया है इस क्रूज मिसाइल को जैलन्सकी गेम चेंजर बता चुके हैं यही मिसाइल जैलन्सकी के काउंटर अटाक का सबसे बड़ा हत्यार मानी जा रही है इस मिसाइल की ताकत समझने से पहले आप देखिए कि इस मिसाइल को फायर करके जैलन्सकी की रेंज में रूस का कौन-कौन सा हिस्सा आ गया है और कई जगे तो उन्होंने हमलों को अन्जाम भी दिया है तो जवाब है कि धाई सो किलो मिटर रेंज के साथ ही ओपरेन के बॉडर के आसपास जो भी इलाका होगा वहाँ ये मिसाइल सठीक हमले करेगी धाई सो किलो मिटर की रेंज में पोतिन के बड़े सैन्याटे हैं पोतिन के मिसाइल लॉंचर हैं पुतिन की सेना के बड़े ठिकाने हैं और जहां तक ये मिसाइल जाएगी वहाँ बिन पॉइंट एकुरेसी यानि बहुत ही सथीक निशाने के साथ गवार करेगी इस वक्त इस मिसाइल को इस्तेमाल करने के लिए नैटो ने यूक्रेन के सोखोई 24 फाइटर जेट को तैयार कर दिया है सोवियत दौर के इस विमान को इससे लैस किया गया है इस फाइटर जेट के दो वर्जन है और दोनों ही अब स्टॉम शैडो से लैस है यूक्रेन का सोखोई 24 विमार टार्गेट से 200 किलोमेटर दूर इस्तॉम शैडो मिसाइल को लॉंच करता है उसके बाद ये मिसाइल अपने पहले से तैय फ्लाइट पाथ पर उड़ते हुए टार्गेट के करीब पहुँचती है और हमले से एन पहले स्टॉम शैडो एक उचाई तक जाती है और फिर डाइट करके अपने टार्गेट पर हिट करती है अब स्टॉम शैडो को लेकर परदे के पीछे क्या हुआ उसे समझे योग्रेन को स्टॉम शैडो मिलने के बाद दोनिया ने एक बहुत ही हाई प्रोफाइल और सीक्रेट मीटिंग देखी जो ब्रिटन में हुई दो बहुत ही ताकतवर हेलिकॉप्टर अचानक ब्रिटन के आस्मान में नजर आए दोनों की रफ्तार बहुत ज्यादा थी दोनों हेलिकॉप्टरों में दो बहुत ही खास हस्तियां थी ये थे ब्रिटन के चिनूख हेलिकॉप्टर ये दोनों हेलिकॉप्टर एक बहुत बड़ी और शांदार हवेली के सामने मैदान में एक साथ होत्रे इस रहस्य को समेटे हुए कि कौन एस फ्लाइंग मशीन में सवार होकर यहां पहुचा है सबकी निगाहें हेलिकॉप्टर पर थी फिर दोनों हेलिकॉप्टरों में से कुछ लोग निकले और साथ मिलकर इस बड़ी सी हवेली की तरफ पढ़ने लगे तब पता चलता है कि आखिर ये दोनों हस्तियां कौन थी हवेली के दरवाजे के सामने स्टॉम शैडो वाली पार्टनर्शिप की तस्वीर थी जिसमें ओकरेन के राश्रबती वुलेदी मेट जैलेंस्की और साथ में थे ब्रिटन के प्रधान मंत्री रिशी सुनग इस दोरे से पहले ही ब्रिटन ने जैलेंस्की को स्टॉम शैडो मिसाइल दे दी थी ये मिसाइल नाटो का बहुत ही खास हथियार मानी जाती है ये योरो फाइटर ट्राइफून से लेकर राफैल और ग्रेपन से लेकर टॉर्नाडो और मिराज फाइटर से भी लाँच की जा सकती है इस मिसाइल के मिलने का मतलब है कि जो हथियार अमेरिका ने भी जैलेंस्की को नहीं दिया उससे ज्यादा रेंज की मिसाइल तो ब्रिटन ने जैलेंस्की को थमा दिये रुटेन से मिले हतियारों के दम पर जैलेंस्की का जोश हाई है यूकरेन को इस बात का यकीन है कि वो इन हतियारों के दम पर युद्व मेर रूस को रोकने में कामयाब हो जाएगा लेकिन यूक्रेन को जो Storm Shadow मिसाईल मिली है उस पर पुतिन की खास नजर है और दावा इस बात का है कि रूस ने यूक्रेन की तरफ से दागी गई काई Storm Shadow मिसाईल को मार गिराया है Storm Shadow का जो वर्जन जेलंसकी को मिला है उसकी रेंज 250 किलो मीटर है यह उक्रेन के पास इतनी लंबी रेंज की कोई मिसाइल नहीं है. यह उक्रेन के पास इतनी लिए है. 12 माय उकलो 18.30 मिनूट पा मस्कोव्सकों व्रेमिनी बायवेमी समलेतों वज्दूशने सिल उक्राइने बुल निसे राकेतने उदार परिद्प्रियाथिवे पलिमेरन इसदेली पलिपाक इमेसा परिरवातवशीमू कंबिनाटु मिलां व गोरदे लुगाव्स्कू. रूस का दावा है कि उसने इस स्ट्राइक में शामिल योक्रेन के दो विमानों को मार हिराया. इनमें एक सुखोई 24 और दूसरा मिट 29 का. इस टॉम शैडो मिसाइल को लेकर योक्रेन के रक्षा मंत्राले ने एक ट्वीट भी किया था, जिसमें ब्रिटन के प्रधान मंत्री रिशी सुनक और जैलेंस्की को ठाहा के लगा कर हस्ते हुए देखा जा सकता है. ट्वीट में बताया गया है कि अब काला सागर में रूस का नेवल बेस एस टॉम शैडो मिसाइल की रेंज में है. ब्रिटन से मेले इस मिसाइल को लेकर जैलेंस्की का जोश बहुत हाई है. और अब उन्हें यकीन है कि इस मिसाइल से वो रूस को रोकने में कामयाब होंगे. लेकिन इस मिसाइल की रिपोर्ट क्या कहती है? इस पर पोतिन के खास नजर है. रूस ने दावा किया है कि वो यूपरेम की तरफ से दागी गए स्टॉम शैडो क्रूज मिसाइल को मार गिरा चुका है. एक स्टॉम शैडो की कीमत 23 करोड रूपए है. लेहाज़ ये बहुत बड़ी मिसाइल है और इसका टार्गेट भी बहुत खास होना चाहिए. लेकिन यूपरेम इसको सही तरीके से अब तक इस्तेमाल नहीं कर पाया है. जिसमें उसने रूस के किसी बड़े हाई वैलू टार्गेट को उड़ाया हो. यूपरेम का दावा है कि रूस इस मिसाइल से घबरा गया है. लेकिन क्या ये वाकई सच है? यही वज़ा है कि इस म इसमान में ही ट्रैक करके मार गिराने में कोई दिक्कत नहीं आ रही. सवाल है कि पुतिन स्टॉम शैडो को काउंटर करने के लिए अब यूपरेन से कैसे बतला लेंगे? पुतिन को नैथो ने बहुत मुश्किल में डाल दिया है. इसलिए पुतिन ने अब नैथो को टार्गेट करने का फैसला किया है. और इसमें पुतिन के दो बहुत ही खद पूरी तरफ फेल हो जाएगा. ये तैयारी ऐसी जगह पर की जा रही है.